बहन जी के कार्यकाल को कभी भूला नहीं जाएगा। जब तक भारत में राजनीति की चर्चा होगी तब तब बहन जी के शासनकाल की चर्चा होगी और स्वस्थ चर्चा होगी, उनकी तारीफ होगी। देश के अंदर आज जितने भी आप देखेंगे मंदिरों में मार के भगा देते हैं, बाल पकड़ के भगा देते हैं, दलित को, आदिवासी को, ओबीसी को क्यों भगाया जाता मंदिर से? ये छुआछूत का मामला नहीं है, मामला बुद्ध को छुपाने का है, क्योंकि पता है कि असली बात इन लोगों को अगर पता चल गई तो ये शोर मचा देंगे। वरना अगर छुआछूत का मामला होता तो देश की राष्ट्रपति Droupadi Murmu या उससे पहले रा, रामनाथ कोविंद जी, वो दोनों तो गंदे भी नहीं रहते, मलेच्छ भी नहीं रहते, या कमजोर भी नहीं है, गरीब भी नहीं है, लेकिन क्यों क्यों उनको निकाला? क्योंकि अगर वो देख लेंगे अंदर, अंदर कोई देवी देवता नहीं बैठे, अंदर कोई पशुपतिनाथ नहीं है, अंदर कोई आ, आ, क्या कहते हैं इनके विष्णु भगवान नहीं है, वो तो बुद्धा है, तो वो दुनिया को बता देंगे। हो सकता है कभी ना कभी वो इस बात को राज को खोल दें। जितने भी मंदिरों के अंदर गर्भगृह में रखी हुई मूर्तियां हैं उन सबको या तो रंग करके पोता गया है, या सीमेंट लगाकर उनको मुंह, उनका मुंह अलग तरह से बनाया गया है, या कानों को अलग अलग शेप दी गई है, हाथों को अलग शेप दी गई है। अगर उन एक्चुअल तरीके से उन मूर्तियों को देखा जाए तो सारी वो बुद्ध की निकलेंगी। क्यों ये हमेशा मंदिरों के नाम पर प्राचीन मंदिर रखते हैं? क्योंकि इन्हें पता है कि जितने भी मंदिरों में इन्होंने धोखाधड़ी की है आम जनता के साथ या बुद्ध धर्म के साथ, वो इन्होंने जबरन कब्जा किया है। एक भी मंदिर का निर्माण अगर इन्होंने किया है तो वो आज चल रहा होगा, आज के समय पे। लेकिन प्राचीन समय के जितने मंदिर हैं वो सारे पुरानी कलाकृति के हैं, और जितने भी कलाकृति हैं वो सारे बुद्ध के समय की, सम्राट अशोक के समय की कलाकृतियों में बने हुए मंदिर हैं।
तो आप चाहती हैं जांच हो सबकी?
बिल्कुल जांच होनी चाहिए, पूरे देश की मांग है। और ये तो विश्व स्तर का बौद्धिस्ट हमारे पीएम साहब को भी और हमारे देश के जितने भी पूंजीपति लोग हैं जो बाहर जाकर कहते भी हैं कि हम बुद्ध की धरती से आए हैं। अभी नीता अंबानी जी भी बाहर जाकर के विदेशों में जाके एक स्पीच में कह रही हैं कि मैं इंडिया से आई हूँ और बुद्ध की धरती से आई हूँ, बुद्धम शरणम गच्छामि। तो इस तरह से वो लोग जाकर के अपना नाम भी सम्मान पाते हैं बुद्ध के नाम से। तो बुद्ध की अवशेषों को निकालने में, खुदाई करवाने में आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट को क्या दिक्कत है? क्या क्या सरकार को क्या दिक्कत होनी चाहिए? सच सच आना चाहिए ना, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। खुदाई करवाइए, सामने लाइए।
पहले कुछ लोग कह रहे थे कि जो अयोध्या में राम मंदिर बन रहा है, यहाँ भी साकेत था पहले और यहाँ।
बिल्कुल, ये साकेत साकेत एक साकेत का राज्य, ये राज्य हुआ करता था जिसको पुष्यमित्र शुंग ने पूरी तरीके से रक्तपात करके पूरा छीना झपटा है। जो सरयू नदी उसके आ, उसके बगल में सरयू नदी बहती है, सरयू नदी में बौद्ध भिक्षुओं के सरों को कलम करके फेंका गया, जिसमें मतलब इतने सर फेंक दिए गए थे, जिस तरह से आपने कोरोना में देखा होगा कि गंगा में लाशें तैर रही थी, इसी तरह से सरयू नदी में जब इनका नरसंहार किया गया, बौद्ध भिक्षुओं के कत्लेआम हुए, तो सर इतने ज़्यादा बह रहे थे, इतने ज़्यादा बह रहे थे कि उस नदी को सरयू कहा गया, सर कहा गया। और समय के 10, 20, 50 साल या 100, 200 सदी के बाद, 100, 200 सालों के बाद तो व्यक्ति के शेप में चेंज आ जाता तो भाषाओं में भी चेंज आ जाता है। देश के अंदर आज जितने भी आप देखेंगे मंदिरों में मार के भगा देते हैं, बाल पकड़ के भगा देते हैं, Dalit को, आदिवासी को, ओबीसी को क्यों भगाया जाता मंदिर से? ये छुआछूत का मामला नहीं है, मामला बुद्ध को छुपाने का है, क्योंकि पता है कि असली बात इन लोगों को अगर पता चल गई तो ये शोर मचा देंगे। वरना अगर छुआछूत का मामला होता तो देश की राष्ट्रपति Droupadi Murmu या उससे पहले रा, रामनाथ कोविंद जी, वो दोनों तो गंदे भी नहीं रहते, मलेच्छ भी नहीं रहते, या कमजोर भी नहीं है, गरीब भी नहीं है, लेकिन क्यों क्यों उनको निकाला? क्योंकि अगर वो देख लेंगे अंदर, अंदर कोई देवी देवता नहीं बैठे, अंदर कोई पशुपतिनाथ नहीं है, अंदर कोई आ, आ, क्या कहते हैं इनके विष्णु भगवान नहीं है, वो तो बुद्धा है, तो वो दुनिया को बता देंगे। हो सकता है कभी ना कभी वो इस बात को राज को खोल दें। वो रहस्य दबा रहे, वो रहस्य ना खुले, इसलिए गर्भगृह में अछूतों का, शूद्रों का इन्होंने पहले से प्रवेश वर्जित रखा है।
लेकिन बुद्ध को विष्णु का अवतार भी बताया जाता है।
अगर बुद्ध विष्णु के अवतार हैं तो बुद्ध के विचारों से इतनी नफरत क्यों? बुद्ध को, बुद्ध के विचारों को अपना लो, लड़ाई खत्म हो जाएगी, फिर तो ये देश फिर से विश्व गुरु बन जाएगा। अगर वास्तव में बुद्ध को ये विष्णु का अवतार मानते हैं तो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर को क्यों कहना पड़ा अपनी बाईस प्रतिज्ञाओं में कि मैं विष्णु का ग्यारहवां अवतार है तथागत गौतम बुद्ध, इस प्रचार प्रसार को एकदम पागलपन मानता हूँ। यदि वास्तव में तथागत बुद्ध विष्णु के ग्यारहवें अवतार हैं तो इन्हें आज तक इतनी दिक्कतें नहीं होती, ये बुद्ध को अपना लेते। परेशानी क्या है, जिसको ये भ्रमित नहीं कर पाते, जिसको ये नष्ट नहीं कर पाते, उसको वो दूसरे तरीके से अपनाने की कोशिश करते और लोगों में उस सच्चाई को दबाने का प्रयास किया जाता, क्योंकि आ, इनका काम ही भ्रम पैदा करना है। बुद्ध में भी भ्रम पैदा कर दिया।
कुछ बहुजन कहते हैं कि जो चौरासी हजार स्तूप थे वो भी नष्ट किए गए थे।
देखिए, इस पूरे भारत में अखंड भारत को करने वाला सम्राट अशोक, सम्राट अशोक ने पूरे भारत भर में चौरासी हजार बुद्ध स्तूपों की स्थापना की। चौरासी हजार बुद्ध स्तूप, आज बताइए कितने कितने हजार बुद्ध स्तूपों को आप जानते हैं, कहाँ कहाँ आप देखने गए हैं? सांची का बुद्ध स्तूप आपको पता होगा, लुम्बिनी का बुद्ध स्तूप आपको पता होगा, बाकी चौरासी हजार के चौरासी हजार बुद्ध स्तूप ऐसे कैसे गायब हो जाएंगे पूरी पृथ्वी से? वो गायब नहीं हुए, उन सारे बुद्ध स्तूपों के पास बुद्ध विहार बने हुए थे, बुद्ध स्तूप नष्ट कर दिए गए, बुद्ध विहारों पे हिंदूकरण ब्राह्मणीकरण कब्जा कर लिया गया, वैदिक संस्कृति थोप दी गई, उनके मुंह पे रंग पोत दिया गया, उनकी आंखों को बड़ा छोटा आकार दे करके सीमेंट लगा करके उसको पूरी तरीके से बुद्ध का जो साम्राज्य था, जो सम्राट अशोक का जो किया हुआ काम था, उस सबको हड़प लिया, क्योंकि वो खुद से क्रिएशन करना नहीं जानते, मेहनत लगती है क्रिएट करने में, इसलिए वो क्रिएट नहीं करते, करे कराए काम को कब्जा करते हैं हमेशा। और बुद्ध के समस्त बुद्ध विहारों पर आज कब्जा किया गया है। आज भी आप देखेंगे जो छोटे मोटे बुद्ध विहार आज के समय पर लोगों ने बनाए, दोबारा से खड़ा किया है, उन बुद्ध विहारों को सरकारी ताना बाने के तहत उलझा करके उनको भी छीनने का प्रयास किया जा रहा है। अभी एक और शाहजहां से एक घटना लगातार वीडियो वायरल हो रही है कि आ, कुछ उपद्रवी लोग उनके उसमें जाकर बुद्ध विहार में जाकर कह रहे हैं कि यहाँ जय श्री राम की मूर्ति लगेगी, बुद्ध की मूर्ति हटाओ, जय श्री राम का नारा बोलो, बुद्ध की मूर्ति हटाओ। तो अगर बुद्ध ग्यारहवें अवतार है विष्णु के, तो मुझे नहीं लगता कि फिर उनके विचार को अपनाने में इतनी तकलीफ होनी चाहिए। बुद्ध के विचारों से तकलीफ है, लेकिन बुद्ध के अवतार से प्रेम है, ऐसा तो दोगलापन नहीं चल सकता ना।
लेकिन यहाँ पे जो बुद्ध जो है थोड़े कमजोर से हो गए हैं, बुद्ध संस्कृति कमजोर हुई है हमारे देश में, इसका मुख्य कारण क्या मानती हैं आप?
देखिए, भारत में बुद्ध संस्कृति को दीमक की तरह चाटने वाला यहाँ पर सबसे बड़ा घातक विचार है मनु विचार। मनु विचार ने बुद्ध संस्कृति को नष्ट करने का हर संभव प्रयास किया है। यहाँ तक कि उसने लोगों के साथ हिंसा करने से भी बाज नहीं आया। आज भी आप देखेंगे कि वो लोग किसी से नहीं डरते। यहाँ Muslim का नाम केवल आड़ में लिया जाता है कि Muslim खतरा है। उनको असल खतरा जो है बुद्ध से है, उनको असल खतरा बुद्ध की विचारधारा से है, क्योंकि पता है बुद्ध की विचारधारा भेदभाव नहीं करती, बुद्ध की विचारधारा इनके चार वर्णीय व्यवस्था को नहीं मानती, बुद्ध की विचारधारा सबको समानता में मानती है। बुद्ध की विचारधारा औरतों को पैर की जूती मान करके उन्हें नंगा घुमाने की इजाजत नहीं देती, उन्हें समानता से साथ में चलने की इजाजत देती है। तो इसलिए बुद्ध से डरते हैं, बुद्ध के विचारों से डरते हैं। बुद्ध कमजोर कभी नहीं होगा। बुद्ध भारत में कुछ समय के लिए ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन पूरे विश्व भर में बुद्ध फैल चुके हैं। विश्व भर में बुद्ध को मानने वाले लोग हैं। भारत में खत्म कर सकते हो, लेकिन पूरे विश्व में कैसे खत्म करोगे? क्या करोगे उसके लिए? क्या कितना प्रयास करोगे?
लेकिन अफगानिस्तान में तो बामियान में तोड़ी गई थी बुद्ध की प्रतिमाएं बड़ी बड़ी बम लगा करके, वो तो वहाँ तो Muslim कंट्रीज है, वहाँ के लिए तो कुछ नहीं बोलते हैं आप।
देखिए, जितने भी वहां पर बुद्ध विहार टूटे गए थे, उन बुद्ध विहारों को तोड़ने के पीछे भी एक धार्मिक एक, एक पागलपन था। जब धर्म दिमाग पर चढ़ता है ना तो सत्यानाश करता है, वो सर्वनाश करता है। और जितनी संस्कृतियां मिटाई जाती है वो केवल एक व्यक्ति का, पार्टी का या समाज का, समुदाय का नुकसान नहीं है, वो पूरी मानव सभ्यता का नुकसान होता है। क्योंकि मानव सभ्यता वहां से यहाँ तक, यहाँ तक डेवलप होते हुए उसके पीछे के अवशेष, उसका इतिहास बताता है कि मानव ने कैसे कैसे सभ्यताएं बसाई, कैसे कैसे विकास किया। अगर ये कहीं भी हो रहा है तो ये गलत हो रहा है। भारत के अंदर हो कहीं भी, हम ये नहीं ठहरा सकते कि अगर कहीं और हो रहा है तो वो सही हो रहा है। उसको कोई भी कारण नहीं है कि आप उसको सही ठहराएं। बुद्ध को मुझे लगता है कि बुद्ध अपने आप में जीवन जीने की एक अच्छी कला है, पद्धति है। किसी भी जाति, धर्म, समुदाय का व्यक्ति जब अच्छा जीवन जीता है, अच्छा नागरिक बनता है, तो बुद्ध को फॉलो करता है। इसमें किसी धर्म का लड़ाई झगड़े की बात ही नहीं है।
स्वामी प्रसाद मौर्य इस पर बयान दिए हैं कि सभी जो मंदिरों का सर्वे होना चाहिए, बुद्ध की उस पर साम्राज्य में बने हुए हैं, लेकिन उनकी जो बेटी है संघमित्रा मौर्य, वो खुद BJP में है, वो मंदिरों में जाती है, वो अपनी बेटी को तो पहले ठीक से जो है बता नहीं पाए रास्ता बुद्ध का।
देखिए, बुद्ध का रास्ता बेटी को बताया नहीं बताया, मैं किसी के निजी जीवन में ज्यादा हस्तक्षेप करना पसंद नहीं करती, लेकिन एक नेता यदि बुद्ध की विरासत पर बोल रहा तो मैं उस बयान पर ज्यादा टिकी हूँ।
मुझे वो बयान पसंद है जो बुद्ध के अवशेषों को उखाड़कर समाज के दुनिया के सामने लाने के लिए कर रहा है। वो चाहे स्वामी प्रसाद मौर्य हो या कोई और कुशवाहा हो, चाहे कोई और बौद्धिस्ट हो, चाहे कोई और अगर किसी और धर्म का व्यक्ति भी बुद्ध के अवशेषों को निकाल करके पूरी दुनिया के सामने सच लाने का प्रयास कर रहा है तो हम उसके साथ हैं। यहाँ पर अगर हम किसी को ये जस्टिफाई करने लगे कि भाई तुमने ऐसा कर दिया और वैसा नहीं किया, तो वही BJP के IT cell का मूर्खों का बयान हो गया कि भाई ये तब तो नहीं करा, आप क्यों कर रहे हैं, हम क्यों कर रहे हैं जब Congress ने नहीं किया तो BJP क्यों करे जब Congress ने नहीं किया। आपको BJP की महंगाई दे रही कि Congress की महंगाई नहीं दिखी, Congress के राज्य में ऐसा हो रहा है, अगर BJP के राज्य में ऐसा हो रहा तो क्या हो गया, Congress के राज्य में भी तो ऐसा हो रहा। ये सब बेकार की बयानबाजी में उलझने से ज्यादा बेहतर है कि जिस समय तथागत बुद्ध के अवशेषों को उखेड़ने का मुद्दा चल रहा हो उस समय सारे बौद्धिस्टों को, अंबेडकरवादियों को जोर लगाना चाहिए कि वो बात दुनिया के सामने आए।
लेकिन लोग कह रहे हैं कि ये पॉलिटिकल बयान है उनका, इससे कोई संबंधित नहीं है इनका बुद्ध से, इनका मौर्य साहब का।
हो सकता है पॉलिटिकल बयान हो, लेकिन फायदा इसमें बुद्ध की विचारधारा का है।
लेकिन बहन जी ने इस बयान का विरोध किया है, कह रहे हैं कि ये तो राजनीतिक बयान दे दिया उन्होंने।
राजनीतिक नेता एक दूसरे के प्रति कटाक्ष करते हैं, मैं इसमें नहीं पढ़ूंगी। बहन जी क्या किस नेता को कहती हैं, क्या कौन सा नेता बहन जी को क्या कहता, बस मैं तो यही कहूंगी बहुजन नेता आपस में लड़ने की बजाय विषय की गंभीरता को समझ करके बयान दें तो ज्यादा अच्छा होगा, समाज के हित में होगा।
बुद्ध के नाम पर और बुद्ध को जीवित करने के लिए उनके विचारों को और संस्कृति को सबसे ज्यादा काम तो हमें लग रहा है कि बहन जी ने क्या उत्तर प्रदेश समेत जो है पूरे, हाँ तो।
बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। बहन जी ने बुद्ध की विचारधारा को, जो दबी हुई विचारधारा थी, उसके नाम से गौतम बुद्ध नगर बनाया, गौतम बुद्ध महामाया इंटर कॉलेज बनाया। इधर अमरोहा में जो अमरोहा कॉलेज था वो वहाँ भी उन्होंने बहुत सारे जिले बनाए, जिलों के नाम रखे। तो बहन जी के कार्यकाल को कभी भूला नहीं जाएगा। जब तक भारत में राजनीति की चर्चा होगी तब तब बहन जी के शासनकाल की चर्चा होगी और स्वस्थ चर्चा होगी, उनकी तारीफ होगी।